जानवर एक दूसरे को मारने की कोशिश न करें तो फिर वो करेंगे क्या ऐसे में तो उनकी लाइफ बिलकुल बोरिंग हो जाएगी। इसलिए हमें भी एनिमल्स की वीडियो को देखने में काफी मज़ा आता है क्योंकि जानवरों को देखना होता ही काफी मज़िदार है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम साप और छिपकली को एक दूसरे का खोन पीते देखते हैं। और सच बताऊं तो ये दोनों की लड़ाई मैंने सच में अपनी आखों से देखी है। जैसे कि इस वीडियो में छिपकली सूचती है कि वो रेत में छिपकर शिकार करेगी। लेकिन उसे ये नहीं पता था कि उसे छिपते हुए साप ने देख लिया और साप भी रेत में छिपकर पूरी तयारी में है। और देखते ही देखते कब छिपकली का काम लग जाता है। छिपकली का तो पता नहीं चलता, अब छिपकली रेत में नहीं, साप की पेट के अंदर चिपेगी, अब इस क्लिप में बड़ा सा अजगर बड़ी सी मॉनिटर लिजर्ड को मार कर उसे निगलने की कोशिश कर रहा है, अब इस साप की पकड़ इस छिपकली पर देखो जो की बहुत ज्यादा मजबूत है, अब ही तो छिपकली जिन्दा है, लेकिन कुछ देर में उसका दम निकल जाएगा, और ये छिपकली सीधा साप के पेट में होगी, वैसे ही इस क्लिप में भी ये साप इस मचली की जान निकलने से पहले ही इसे पूरी की पूरी निकल जाता है अब जैसे यहाँ इन दोनों की गुंड़ा ही देखो, दोस्तों यहाँ मौनिट लिजर्ड कोबरा का अंडा खाने आई थी, लेकिन कोबरा इसे ऐसा करने नहीं देता, और जाते जाते चिपकली कोबरा को पूँच खीच कर मार दीती है, लेकिन वीडियो में ट्विस्ट त और इन्हें ठंडे तापमान में रहना पसंद होता है, लेकिन यह हनी बेचर की तरह सापों से नहीं उलचते, बलकि इन्हें भालो और भेडियों से उलचने में ज्यादा मज़ा आता है, और यह सब एक वुलवरीन अपनी निडरता की वज़र से कर पाता है, जैसे कि इस भ भेडिया इस वुलवरीन से लड़ रहे हैं, लेकिन फिर भी इस पर अपनी पकड़ बनाने में दोनों भेडिया नाकाम होते हैं, जिसकी वज़े से इन भेडियों को पीछे हटना पड़ता है, लेकिन जब यह आपस में लड़ जाते हैं, तो नतीजा और भी ज्यादा खतर फिर भी यह बिना अपनी जान के परवा किये भालू पर भी हमला कर देते हैं, और इनकी निरता का हाल कुछ ऐसा है कि पहाड़ी शेरों को भी इन वुलवरीन से लड़ना ठीक नहीं लगता, और डर के मारे पीछे हट जाते हैं, अब इन दो कुतों को भी इस वुलवरीन प कितना असान था इस साप को मारना, लेकिन इतने जहरीले साप को मारने के बाद ये पक्षी इस बतक के प्रकोप से नहीं बच पाता, और डर कर वहाँ से भाग निकलने में ही अपनी भलाई समझता है, लेकिन बतक को इन पक्षी से दिक्कत क्या है, तो वो ये है कि ये और जो बात इन पक्षी को बहुत खतरनाक बनाती है वो ये, कि ये पक्षी सापों को मारने में बड़े उस्ताद होते हैं, क्योंकि जब ये अपनी लंबी-लंबी लाच से सीधा साप की मुँपर हमला करते हैं, तो साप भी इनके आगे दम तोड़ दिता है, जैसे कि इस क्लि इतनी ज़्यादा खतरनाक होती है कि इन्हें अपने रोज के खाने में साप को खाना ही खाना है, दोस्तो अभी आपने शिरुवात में मौनिटर लिजर्ड को सापों से मार खाते हुए देखा था, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर बार साप ही जीतते हैं, क्योंकि इस वीडियो मे साप का मूँ इतनी कस के इस चुपकली ने पकड़ा है कि इसका बचपाना नामुम्किन है, लेकिन इस वीडियो में कौन जीतता है ये हमको नहीं पता, दोस्तो गोरिल्ला हमेशा ग्रुप में रहने वाली जानवर है जिन में एक मर्द जो ग्रुप का मुख्या होता है और उसके साथ कई औरते और बच्ची होते हैं लेकिन इन मर्दों में हमेशा औरतों को जीतने के लड़ाई और अपनी ताखत दिखाने की जुंग चलती रहती है जिसमें ये ग्रुप के लीडर बन सके और सारी फीमेल गोरिला पर कपज़ा कर सके जैसे कि इस वीडियो में कैस करने पर भी तैंद्वे को कोई फर्क नहीं पड़ता और आखिरकार तैंद्वा जीत जाता है अब इस वीडियो में भी कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिलता है लेकिन इस वीडियो में सुभह के वक्त जब ये तैंद्वा नाष्टे के लिए निकलता है तो ये अपने नाष की बस की बात नहीं होती अब चलिए तो तैंद्वा है जो काफे फुर्तिला होता है लेकिन कभी किसी कमोडो ड्रैगन को किसी हिरन का शिकार करते आपने देखा है जैसे इस वीडियो में देखो जिससे समुद्र किनारे खड़े इस हिरन पर ड्रैगन पलक जपकते हमला कर देता है और अब यहां तो पूरा परिवार ही इस हिरन को खाने में लगा है लेकिन इस हिरन को तो आप देखो जिसे इस चोटे ड्रैगन ने काट लिया और जहर का असर आप हिरन के भी हैवियर से देख सकते हैं लेकिन यहां इस विशार ड्रैगन ने तो सब के सामने ऐसा ह जानवर को मार कर उसकी भूग मिटाना चाहते हैं और ऐसे ही कई वीडियोज में जिससे तैंद्वे ने मॉनिटर लिजर्ड पर हमला किया हो लेकिन अब बिल्लीयों के एक और रिष्दार से मिलिए जिन्हें शायद आप न चानते हो क्योंकि इनका नाम केराकल्स है जो कि उड़ते हुए पक्षी को हवा में ही पकड़ कर मुँ में भर लेते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि ये जानवर छोटे पक्षी और छोटे जानवर का शिकार करके अपना पेट भरते हैं लेकिन कभी कभी ये जंगली सोरों पर भी हमला कर देते हैं लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता अब दोस्तों आपको एक खतनाक चिडिया से मिलवाते हैं जिसे मैक पाई के नाम से जाना चाता है इन्हें ये बात बिलकुल नहीं पसंद कि इनके घोसले के आसपास कोई और जानवर आए क्योंकि अगर ऐसा होता है तो फिर ये बिल्ली पर भी हमला करने से नहीं चूकती और इस वेडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे ये मैक पाई इस बिल्ली पर हमला करने के लिए सही मौका ढून रही है अब इस वीडियो में मैक पाई अपने एक हमले से इस चुहे को मौत की घाट उतार देती है और तो और ये चिडियों पर भी हमला करने में पीछे नहीं हटती और बेहरहमी से अपने से छोटे चिडियों को मार देती है दोस्तो जुंड में रहने वाले ये बंदर अगर अपने घर पर आ जाते तो फिर ये एक मगर मच को भी मार कर पानी से बहार निकाल लाते हैं और इस वीडियो में तो इस बबून ने शेर के बच्चे को ही किड्नेप करके अपने पास रखा हुआ है और देखने में तो ऐसा लग रहा है कि ये बंदर इसे नुकसान पहुचाने की फिराक में नहीं है दोस्तो बबून का ग्रुप में हमला करना इतना ज्यादा प्रभावशाली होता है कि तैंदुए भी इनसे डर कर भागने पर मजबूर होते हैं अब इस वीडियो में इस अकेले बबून ने इंपाला के बच्चे को अपना शिकार बनाया हुआ है और इंपाला की मा को बच्चे को छुडाते आप देख सकते हैं लेकिन बबून को जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता अब इस बबून के आने से पहले ही सारी फ्लेमिंगो हवा में उठ जाती है लेकिन बबून का भी जवाब नहीं हवा में उचल कर एक फ्लेमिंगो को आखिर बबून पकड़ ही लेता है दोस्तो आप भालू लड़ते हैं तो लड़ाई बहुत ही ज्यादा खतरनाख और डराव नहीं हो जाती है आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि भालू कितना ज्यादा खुसे में है और ऐसा लगता है कि एक दूसरे को मारे बिना नहीं रुकेंगे और जब बड़ा भालू छोटे भालू को जमीन में पटक देता है तो छोटा भालू अपने बचा में दूसरे भालू के कान पर हमला कर देता है और आखिरकार ठकने के बाद दोनों भालू लड़ना बंद कर देते हैं और भालू के केस में ज्यानतर ऐसा ही होता है तो दोस्तो बस आज की वीडियो में इतना ही उम्मेधा वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद